हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर सभी का the study two point zero में। तो आज है बारह सितंबर। आज के वीडियो में बात करेंगे बारह सितंबर दो हज़ार तेईस के मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बहुत सारे रिवीजन पॉइंट लिए गए हैं रोज़ की तरह। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। रिवीजन पॉइंट लेने से फ़ायदा ये होता है कि आप तो देख रहे होते हैं डेली करंट अफेयर, लेकिन साथ ही साथ पिछले पाँच छः महीने की करंट अफेयर रिकवर होते रहते हैं। तो आज की वीडियो ऐसी ही होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो नोटबुक नोटबुक पेन लेकर बैठ जाइए। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का करंट अफेयर। रेलवे के मुख्य परिचालन प्रबंधन का पदभार किसने संभाला है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही है, श्याम सुंदर गुप्ता ने। श्याम सुंदर गुप्ता ने रेलवे के मुख्य परिचालन का प्रबंधक का पदभार संभाला है। तो इसका right answer option number B है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। श्याम सुंदर गुप्ता ने मुकुल जैन का स्थान लिया है। याद रखें इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को सेवानिवृत्त हुए हैं ये। श्याम सुंदर गुप्ता ने पुणे में मध्य रेलवे के प्रबंधन मुख्य परिचालन प्रबंधन का पदभार संभाला है। श्याम सुंदर गुप्ता भारतीय रेलवे यातायात सेवा के उन्नीस सौ बानवे के बैच के अधिकारी भी हैं, तो याद रखें। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। करंट अफेयर, रेलवे से करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। रेलवे बोर्ड की नई अध्यक्ष जया वर्मा सिन्हा को बनाया गया और रेलवे सुरक्षा बल के नए निदेशक मनोज यादव को बनाया गया है, याद रखें। भारतीय रेलवे ने शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन बनाने का लक्ष्य दो हज़ार तीस तक रखा है। विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म सिद्धरूढ़ स्वामी प्लेटफॉर्म है जो कर्नाटक में स्थित है। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन करने वाली देश की पहली महिला सुरेखा यादव हैं। पूरे ब्रॉडगेज का सौ प्रतिशत विद्युतीकरण जो हुआ है वो मध्य रेलवे जोन ने में हुआ है, याद रखें। और पूरे ब्रॉडगेज नेटवर्क का विद्युतीकरण वो कौन सा राज्य है? वो उत्तराखंड राज्य है। तो ये सभी पॉइंट को याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं।
महत्वपूर्ण युद्ध अभ्यास देख लेते हैं। साइक्लोन अभ्यास जो होता है भारत और मिस्र के बीच होता है। ऑसिनडेक्स अभ्यास भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है। संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच। एयर डिफेंडर जो अभ्यास होता है वो नाटो करवाता है, नाटो याद रखें। मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच होता है अभ्यास। नोमेडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच होता है। तो इम्पोर्टेंट अभ्यास हैं, याद रखें। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा दो है कि अयोध्या में जटायु क्रूज सेवा किस नदी में शुरू की गई है? ये अयोध्या में शुरू की गई, याद रखें। ये इसका नाम है जटायु क्रूज सेवा। तो ये जो नदी है वो सरयू नदी है, याद रखें। ऑप्शन नंबर डी सही है, सरयू नदी। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में आठ सितंबर को सरयू नदी में जटायु सेवा शुरू की गई है। क्रूज सेवा गुप्तार घाट से नया घाट तक चलेगी, अट्ठारह किलोमीटर। गुप्तार घाट से नया घाट तक अट्ठारह किलोमीटर चलाई जाएगी। क्रूज सेवा पर सवार यात्रियों को अयोध्या के प्राचीन मंदिरों और घाटों की झलक देखने को मिलेगी। क्रूज सेवा एक बार में लगभग सत्तर से सौ यात्रियों को बैठाया जा सकता है क्रूज सेवा में। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश आया है तो उत्तर प्रदेश के बारे में, उत्तर प्रदेश राज्य का गठन चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ है और इसकी जो राजधानी है लखनऊ है। यहाँ के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। विधानसभा की पूछे सीट उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की सीट है सौ और विधानसभा की चार सौ तीन सीटें हैं। राज्यसभा की सीटें इकतीस हैं और लोकसभा की सीटें तीस हैं, तो याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है जो जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या में मंदिर संग्रहालय बनाएगी, याद रखें उत्तर प्रदेश सरकार बनाएगी। उत्तर प्रदेश सरकार गोंडा में वन टंगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी। उत्तर प्रदेश का पहला ई ऑफिस सिस्टम कन्नौज में शुरू किया जाएगा। उत्तर प्रदेश जो है राष्ट्रीय शिक्षा पुरस्कार दो हज़ार तेईस के लिए पचास में से उत्तर प्रदेश के तीन शिक्षक चुने गए हैं। और जो उत्तर प्रदेश के कैबिनेट ने अट्ठारह अटल आवासीय स्कूलों को मंजूरी दी है, तो यह उत्तर प्रदेश की कैबिनेट ने दिया है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा जो थ्री है, याद रखें, किस राज्य में ट्रांसजेंडर समुदाय को सार्वभौमिक पेंशन योजना में शामिल किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही है, झारखंड। ये झारखंड के सी एम है हेमंत सोरेन। तो याद रखें। आगे बढ़ते हैं, झारखंड आया तो झारखंड के बारे में कुछ जान लेते हैं। इसकी स्थापना जो हुई झारखंड की पंद्रह नवंबर दो हज़ार में हुई है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में हेमंत सोरेन हैं। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं सी पी राधा कृष्णन हैं। और यहाँ की जो विधानसभा की सीटें इक्यासी हैं, राज्यसभा की सीटें छः हैं और लोकसभा की सीटें यहाँ पे चौदह हैं। और यहाँ का जो प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है वो बेतला राष्ट्रीय उद्यान है जो कि झारखंड में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, सी एम जो है हेमंत सोरेन के नेतृत्व में झारखंड कैबिनेट ने राज्य की सार्वभौमिक पेंशन योजना में ट्रांसजेंडर समुदाय को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। अगला पॉइंट यह है कि ट्रांसजेंडर व्यक्ति अब मुख्यमंत्री राज्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत एक हज़ार रुपये की मासिक वित्तीय सहायता प्राप्त करने के पात्र होंगे। तो ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को अन्य पिछड़ा वर्ग की श्रेणी में शामिल किया गया है। झारखंड आए, झारखंड के करंट अफेयर कुछ हैं इंपॉर्टेंट जान लेते हैं। अबुआ अबुआ जो आवास योजना झारखंड में शुरू की गई है। झारखंड के प्रतियोगी परीक्षा के पेपर लीक मामले में जुर्माना और कैद की सज़ा के लिए विधेयक पास किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह ने झारखंड के देवघर जिले के जसीडीह में इफ्को नैनो यूरिया तरल संयंत्र संयंत्र की आधारशिला रखी है। तो झारखंड के जसीडीह में रखी है, याद रखें। झारखंड जो है, झारखंड राज्य के प्रत्येक वर्ष चौदह नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाता है। जो झारखंड राज्य है प्रत्येक पंद्रह नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाता है, तो याद रखें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल किस देश में आयोजित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सही, इटली में। इटली में नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। North East India festival Italy के मिलान में आयोजित किया गया है, मिलान शहर में, याद रखें। मिजोरम का सनहरी लोक एवं सांस्कृतिक दल नौ दिसंबर नौ सितंबर से को इटली के मिलान में आयोजित होने वाले नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल में हिस्सा लेगा। जो सनहरी लोक एवं संस्कृत दल मिजोरम लोगों की समृद्ध और जीवंत संस्कृत परंपराओं और संगीत का प्रदर्शन करेगी। इटली आया है तो इटली के बारे में जान लेते हैं। इटली की राजधानी रोम है और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वर्तमान में जॉर्जियो मटरेला हैं और यहाँ के प्रधानमंत्री जॉर्जियो मेलोनी हैं। और मुद्रा यहाँ की यूरो है, याद रखें, यहाँ की मुद्रा यूरो है।
और यहाँ के जो इटली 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 के उत्तर में अल्पास पर्वत है, जिसमें से फ्रांस, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया तथा स्लोवेनिया की सीमाएं लगती हैं इटली से। तो याद रखें इतनी सीमाएं इटली से लगती हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट कप दो हज़ार तेईस कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ऐसा ही है, चेन्नई में इसका आयोजन किया जाएगा। जो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार तेईस का जो आयोजन होगा वो होगा चेन्नई में। तो याद रखें चेन्नई इसका राइट आंसर है। जो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार तेईस विशेष रूप से स्ट्रीट चिल्ड्रन के लिए विश्व कप क्रिकेट पहली बार चेन्नई में आयोजित किया जाएगा। ये पहली बार आयोजित किया जा रहा है, वो भी चेन्नई में आयोजित किया जा रहा है। तो याद रखें बाईस दिसंबर बाईस सॉरी बाईस सितंबर से आयोजित होने वाले इस टूर्नामेंट में टूर्नामेंट जो है टूर्नामेंट में United Kingdom, Brazil, Hungary, Mexico, दक्षिण अफ्रीका, श्रीलंका और रवांडा सहित पंद्रह देशों की स्ट्रीम बच्चे भाग लेंगे। तो याद रखें पंद्रह देशों इसमें भाग लेंगे, जो बाईस सितंबर को आयोजित होने वाला है। तो इसमें पंद्रह देश भाग लेंगे। आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आया है तो इसके बारे में जान लेंगे। इसकी स्थापना जो हुई है पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को हुई है। इसका जो मुख्यालय है दुबई में है, संयुक्त अरब अमीरात। और इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में अध्यक्ष ग्रेग बर्कले हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष ग्रेग बर्कले हैं। और यहाँ के जो सी ई ओ हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के वो हैं जोफ एलार्डिस। तो याद रखें। अगला पॉइंट यह है कि देश का पहला अनसाइट प्रतिष्ठित संग्रहालय आपसे पूछे तो यह तमिलनाडु में स्थित है। और शुभ यात्रा योजना प्रारंभ की गई है तमिलनाडु में। सुस्वागतम पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो सुप्रीम कोर्ट ने लॉन्च किया है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, किस राज्य ने आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए की साइबर सुरक्षा परियोजना को मंजूरी दे दी है? तो वो जो राज्य है वो राज्य है महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर डी सही है। महाराष्ट्र राज्य ने आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए की साइबर सुरक्षा परियोजना को मंजूरी दी है। तो याद रखें महाराष्ट्र सरकार इसका राइट आंसर है। महाराष्ट्र आया है तो महाराष्ट्र सरकार आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए की साइबर सुरक्षा को मंजूरी दी है। यहाँ के जो सी एम है एकनाथ शिंदे हैं, याद रखें ये उनकी तस्वीर है। यह परियोजना राज्य में विशेष पुलिस महानिरीक्षक द्वारा क्रियान्वित की जाएगी। नागरिक साइबर अपराध के लिए ये जो है खिलाफ मोबाइल ऐप या पोर्टल के माध्यम से शिकायत दर्ज कर सकते हैं। इसमें यह परियोजना के लागू होने के बाद नागरिक एक फ़ोन कॉल के जरिए शिकायत दर्ज कर सकेंगे। तो याद रखें।
आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र आया है तो महाराष्ट्र की करंट अफेयर है इंपॉर्टेंट, जान लेते हैं कुछ। महाराष्ट्र सरकार ने जन्माष्टमी पर प्रो गोविंदा प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। यहाँ पे महाराष्ट्र में महाराष्ट्र सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना के क्रियान्वयन की घोषणा की है। केंद्र सरकार ने जो मंजूषा देशपांडे को बॉम्बे बॉम्बे हाई कोर्ट जज के रूप में अधिसूचित किया है। महाराष्ट्र में महाराष्ट्रीय नागरिकों को सरकारी अस्पतालों में मुफ्त इलाज की सुविधा प्रदान की जाएगी। जो नवी मुंबई जल्द ही सेप्टिक टैंक मुफ्त और सौ प्रतिशत घरों में शौचालय वाला देश का पहला राज्य बनने जा रहा है। तो याद रखें, सौ प्रतिशत शौचालय वाला देश का पहला राज्य बनने जा रहा है। महाराष्ट्र के बारे में जान लेते हैं। महाराष्ट्र को इम्पोर्टेंट पॉइंट है। महाराष्ट्र की स्थापना आपसे पूछे तो एक मई उन्नीस सौ साठ को हुई है और यहाँ की जो राजधानी मुंबई है। यहाँ के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं और यहाँ के जो राज्यपाल हैं रमेश वैस हैं। यहाँ की विधानसभा की सीटें अठहत्तर हैं और विधान विधान परिषद की सीटें अठहत्तर हैं और विधानसभा की सीटें जो हैं दो सौ अट्ठासी हैं। राज्यसभा की सीटें यहाँ पे उन्नीस हैं और लोकसभा की सीटें अड़तालीस हैं। तो सभी पॉइंटों को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाए। जो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है, इंटरनेशनल लिटरेसी डे। तो इस ये जो है आठ सितंबर को मनाया जाता है। याद रखें, आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रत्येक आठ सितंबर को मनाया जाता है। इसका जो उद्देश्य है मानव अधिकारों, गरिमा और टिकाऊ समाजों के विकास के लिए साक्षरता के महत्व को उजागर करना, इसका जो उद्देश्य है। यूनेस्को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की देखरेख और प्रचार के लिए जिम्मेदार है। ये जो है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये यूनेस्को की देखरेख में किया जाता है। तो इसका जो उद्देश्य है मानव अधिकारों और गौरव और टिकाऊ गौरव टिकाऊ और समाजों के विकास के लिए साक्षरता के महत्व को उजागर करना, ये आठ सितंबर को मनाया जाता है। याद रखें। ये इसकी जो इस बार की थीम है दो हज़ार तेईस की अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की, संक्रमण में दुनिया के लिए साक्षरता को बढ़ाना, बढ़ावा देना, टिकाऊ और शांतिपूर्ण समाज के लिए नींव नींव का निर्माण करना, इस बार इसकी थीम है। और इसका जो पहला अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस उन्नीस सौ सड़सठ में मनाया गया है। तो याद रखें, पहला जो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस है उन्नीस सौ सड़सठ में मनाया गया है।
आगे बढ़ते हैं, यूनेस्को आया है, यूनाइटेड नेशन एजुकेशनल, जो United Nation Educational Scientific and Culture Organisation, इसका जो फुल फॉर्म है याद रखें। यूनेस्को की जो स्थापना हुई सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई है। यूनेस्को को जो राष्ट्रीय राष्ट्र जो संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है यूनेस्को, याद रखें। यूनेस्को जो मुख्यालय है वो पेरिस में है और विश्व में इसमें जो है पचास से अधिक क्षेत्रीय कार्यालय हैं। विश्व में जो यूनेस्को की पचास से अधिक क्षेत्रीय कार्यालय हैं और इसमें जो देश हैं एक सौ तिरानबे हैं। इसका जो उद्देश्य है यूनेस्को का, वो सभी के लिए गुणवत्तापूर्वक शिक्षा और उन्हें उम्र भर सीखने हेतु प्रेरित करना इसका जो है उद्देश्य है। जो यूनेस्को में भारत के जो कुल विरासत हैं वो चालीस हैं भारत में। यूनेस्को जो है विश्व विरासत स्थल में जिनमें से सात प्राकृतिक हैं और बत्तीस सांस्कृतिक हैं और एक इसमें मिश्रित विरासत है। तो याद रखें कुल चालीस हैं। आगे बढ़ते हैं, महत्वपूर्ण दिवस साक्षरता दिवस आए तो महत्वपूर्ण दिवस के बारे में जान लें। आपसे पूछेगा प्रवासी भारतीय दिवस ये नौ जनवरी को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को। विश्व कैंसर दिवस आपसे पूछे तो चार फरवरी को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च। विश्व टी बी दिवस चौबीस मार्च। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल। विश्व विरासत दिवस अट्ठारह अप्रैल। आपसे पूछे विश्व स्वतंत्र जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है। विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को और विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस बारह अगस्त। हिंदी दिवस चौदह सितंबर। विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर। वायु सेना दिवस आठ अक्टूबर को मनाया जाता है और विश्व पर्यावरण साक्षर दिवस छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण साक्षर दिवस चौबीस नवंबर को जो छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। तो याद रखें छब्बीस नवंबर को विश्व पर्यावरण साक्षरण दिवस मनाया जाता है, तो याद रखें। अगला क्वेश्चन आठ है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय और किस देश ने न्यायिक सहयोग के लिए समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है, सिंगापुर। सिंगापुर इसका राइट आंसर है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय और और सिंगापुर के बीच न्यायिक सहयोग के लिए समझौता हुआ है, तो याद रखें इसका राइट आंसर सिंगापुर है। भारत भारत के मुख्य न्यायाधीश धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ ने सिंगापुर की अपनी आधिकारिक यात्रा के दौरान अपने सिंगापुर के समकक्ष सुंदरेश मेनन से मुलाकात की है। न्यायिक सहयोग के क्षेत्र में भारत के सुप्रीम कोर्ट और सिंगापुर के सुप्रीम कोर्ट के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए।
सुप्रीम कोर्ट के बारे में जान लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट भारत का शीर्ष अदालत है और इसकी जो स्थापना हुई छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को यह अस्तित्व में आया। यह एक संवैधानिक निकाय है। व्याख्या भारतीय संविधान के भाग पाँच के अध्याय चार में अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस के अंतर्गत इसकी जो व्याख्या की गई है, याद रखें। और वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश है वो डी वाई चंद्रचूड़ को बनाया गया है। जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं वो डी वाई चंद्रचूड़ हैं, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, सिंगापुर आया। सिंगापुर के बारे में जाए, सिंगापुर की राजधानी जो है वो सिंगापुर है और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो थर्मन शनमुगरत्नम हैं और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं ली शीन लुंग हैं और मुद्रा सिंगापुर डॉलर है। इसके जो पड़ोसी देश है सिंगापुर के मलेशिया और इंडोनेशिया हैं और इसकी जो स्थापना हुई है सिंगापुर की उन्नीस सौ पैंसठ में मलेशिया से अलग होकर इसकी स्थापना की गई है। भारत और सिंगापुर के सेनाओं के बीच एक द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र आयोजित किया जाता है। बोल्ड कुरुक्षेत्र युद्ध अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित किया जाता है, तो याद रखें। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन है, झेलम जो सेलम सेलम सागो को जी I tag मिला है या किस राज्य से संबंधित है? सेलम जो सागो है इस जी I tag इसे दिया गया है, किस राज्य से संबंधित है आपसे पूछा है, तो इसका जो राइट आंसर है तमिलनाडु। इसका ऑप्शन नंबर सी सही, तमिलनाडु से जो सेलम सागो को जी I tag दिया गया है ये तमिलनाडु का तमिलनाडु का जो जी I tag है, याद रखें सेलम सागो। तो याद रखें जी I tag जो है यह अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे का है, ये दस वर्षों के लिए दिया जाता है, याद रखें दस वर्षों के लिए जी I tag दिया जाता है। इसे जो अधिनियम है ये जो है अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे का है, तो याद रखें। तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य के सलेम जिले के सेलम सागो जो कि साबुनदाना बोलते हैं को जी I tag प्रदान किया गया है। जो सागो उत्पादन सागो उत्पादन उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से सेलम के आर्थिक विकास की आधारशिला रहा। भारत में साबुनदाना का अस्सी परसेंट से अधिक उत्पादन सेलम जो है सलेम क्षेत्र में किया जाता है। सलेम सागो टैपिकोवा की जड़ों से निकलने जो है कहाँ से निकलता है? सेलम सलेम सागो टेपिकोवा की जड़ों से निकाला जाता है। ये गीले स्टार्च पाउडर से प्राप्त किया जाता है, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, जी I tag आया, जी I tag के बारे में जानते हैं। जो मरचा चावल है इसका जी I tag Bihar को दिया गया है। बनारस का पान ये उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। बनारस का लंगड़ा आम ये उत्तर प्रदेश का जी I tag है। रामनगर का भाटा जो है वो उत्तर प्रदेश का जी I tag है। आदम चीनी चावल ये उत्तर प्रदेश का जी I tag है, ठीक है। अलीगढ़ का ताला ये भी उत्तर प्रदेश में स्थित है, इसका जी I tag जो अलीगढ़ का ताला को जी I tag Uttar Pradesh को मिला है। बांदा सजर पत्थर शिल्प का जी I tag ये भी उत्तर प्रदेश को मिला है।
प्रतापगढ़ आंवला का जी I tag Uttar Pradesh को दिया गया है। हाथरस का हींग जो है ये भी उत्तर प्रदेश का जी I tag है। रीवा सुंदरजा आम ये मध्य प्रदेश का जी I tag है। नगरी दुबराज चावल जो है ये छत्तीसगढ़ का जी I tag है। कम्बम जो अंगूर है तमिलनाडु का जी I tag है। तो इतने जी I tag है जो इम्पोर्टेंट याद रखना। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारा दस है जो कि इम्पोर्टेंट है, याद रखें कि simply save merchant S B I card किसने लॉन्च किया है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सही है, एस बी आई बैंक ने लॉन्च किया है। जो simply save merchant S B I card S B I bank ने लॉन्च किया है। तो याद रखें एस बी आई बैंक इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, जो S B I cards and payment services limited जो ने सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग जिसे एम एस एम ई बोलते हैं के लिए simply save merchant S B I card launch किया गया है। इसका जो उद्देश्य है एस एम ई के लिए क्रेडिट विकल्पों की आवश्यकताओं को पूरा करना है और यह क्रेडिट कार्ड रुपे पे नेटवर्क के भीतर संचालित किया जाएगा, जो रुपे नेटवर्क के भीतर इसे संचालित किया जाएगा। याद रखें एस बी आई आया, एस बी आई के बारे में जान लेते हैं। इसकी जो स्थापना हुई है अट्ठारह सौ छह में बैंक ऑफ कलकत्ता के रूप में हुई है। फिर ये उन्नीस सौ पचपन में भारतीय स्टेट बैंक का नाम बन गया इसका उन्नीस सौ पचपन में। इसका जब मुख्यालय मुंबई और महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष हैं वो दिनेश खारा हैं वर्तमान में, और यहाँ पे एम डी जो हैं वो सी एस शेट्टी और अश्विनी कुमार तिवारी और आलोक कुमार चौधरी इसके एम डी हैं। तो याद रखें इसके जो अध्यक्ष हैं वो दिनेश कुमार खारा हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे, ताकि सबसे पहले आपको मेरे वीडियो मिले। तो दोस्तों कंटेंट कैसा लगा? अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो इसका फीडबैक कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा। तो दोस्तों आज का जो प्रश्न है आपके लिए है, अयोध्या में जटायु क्रूज सेवा किस नदी में शुरू की गई है? जो जटायु जो जटायु क्रूज सेवा किस नदी में शुरू की गई है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, मुझे इंतज़ार रहेगा आपके आंसर का। तो बस आज के लिए यहीं तक दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।